तो दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों के सामने रीजनिंग की देखिए बहुत ही प्यारी सी वीडियो लेकर के। इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जो कि आपके SSC, railway, bank, UP police constable, CTET, BEd और बहुत सारे जो गवर्नमेंट आपके एग्जाम होते हैं, एंट्रेंस के एग्जाम होते हैं, उन सभी में इसी टाइप के ही क्वेश्चन पूछता है। ये पार्ट 47, इससे पहले पार्ट 46 बना चुका हूँ। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी की लिंक मिल जाएगी, जाइएगा वॉच कर लीजिएगा। तो चलिए देरी न करते स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। यहाँ पर पहला क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है कि जिस तरीके से राष्ट्र का संबंध इतिहास से है, किसका संबंध? राष्ट्र का संबंध इतिहास से है, वैसे ही व्यक्ति का संबंध कैस किससे होगा? तो राष्ट्र और इतिहास का संबंध है, देखिए लॉजिक क्या है पकड़िए इसमें, राष्ट्र और इतिहास यानी कि जो इतिहास होता है उसमें हम राष्ट्र के बारे में जानते हैं, यानी राष्ट्र के बारे में पढ़ाया जाता है, बताया जाता है, कह सकते हैं, यानी कि इतिहास में जो है राष्ट्र के बारे में एक्सप्लेन किया जाता है। वैसे व्यक्ति को किस में, किसके द्वारा एक्सप्लेन किया जाता है? तो व्यक्ति को बताइए जीवनी, चित्रपट, भूगोल या उपन्यास। तो जाहिर सी बात है व्यक्ति की जीवनीय तो होती है, जीवनी के द्वारा ही व्यक्ति को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो option one is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इसमें मिसिंग अल्फ़ाबेट कह रहा है क्या होगा, I L O R, और नेक्स्ट स्टेप क्या होगा। देखिए अगर ए टू जेड आपको याद है, एक से छब्बीस तक हर वीडियो में मैं ये रिकमेंड करता रहता हूँ कि इसको याद कर लीजिए। अगर याद है तो अभी आप सेकेंडों में इसको सॉल्व कर लेंगे। कैसे, देखिए आई होता है नौवें स्थान पर, ठीक है, एल होता है दोस्तों आपका बारहवें स्थान पर, ओ होता है पंद्रहवें पे और आर होता है अठारहवें पे। तो यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप क्या आएगा देख लीजिए, नौ तीन बारह प्लस तीन हुआ, बारह तीन पंद्रह प्लस तीन हुआ, पंद्रह तीन अट्ठारह प्लस तीन हुआ, यानी कि नेक्स्ट स्टेप भी प्लस तीन होगा, यानी अट्ठारह तीन इक्कीस, और इक्कीसवें स्थान पर होता है U. Option four is the right answer. चलिए अगला देखते हैं, काउंटिंग फिगर से रिलेटेड बहुत ईजी क्वेश्चन है, बहुत ईजी है दोस्तों। अब इससे ईजी तो काउंटिंग फिगर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन ही नहीं हो सकता। जब भी ऐसा फिगर दिखे तो आपको पता है ये वायरल क्वेश्चन है, यूट्यूब पर हर जगह मिलेंगे। इसकी नंबरिंग कर लीजिए और दोनों नंबर को जोड़ लीजिए, इसमें तीन त्रिभुज हो गए। तो ऐसा अगर आप फिगर देखें तो ये नीचे आपको मिलेगा, ठीक है, ये वाला, तो इसमें तीन हो गए। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं त्रिभुज की संख्या निकालने के लिए। यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर दो त्रिभुज, क्योंकि इस तरीके से अगर वर्ग है, इसमें एक लाइन ऐसे ड्रा की गई है, कड़ों को मिलाया गया एक ठो, तो इसमें एक ऊपर एक नीचे इस तरीके से दो ठो त्रिभुज बन जाएगा, यानी कि इसमें दो ठो हो गए। तो सेम फिगर यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, तो इसमें भी दो ठो हो गए। जब ये सेम है तो उसी तरीके से यहाँ पर बड़ा वाला देखेंगे तो एक वर्ग बना हुआ है और उसमें भी ऐसे ही एक कड़ इस तरीके से खींचा गया है, तो ऊपर एक नीचे एक, तो यानी कि दोनों मिलकर के दो होंगे, तीन नहीं होंगे बल्कि दो होंगे, एक ठो ऊपर एक ठो नीचे, ऐसे मैं बना देता हूँ वरना कंफ्यूजन पड़ जाएगा। तो इस वाले बड़े वाले में भी हो गए दो। अब एक त्रिभुज और बन रहा है जो कि आपकी आंखों से ओझल है, ये वाला देखिए, ये त्रिभुज, तो कितने हो गए टोटल यहाँ पर एक। अब सबको जोड़ लीजिए, दो दो चार दो छः, छः तीन नौ एक दस, option A is the right answer. चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर दोस्तों क्या है, दर्पण प्रतिबिंब कह रहा है कि दर्पण प्रतिबिंब कैसे निकालेंगे, कि क्या होगा, जो आपका ये दिया हुआ है अल्फ़ाबेट और नंबर भी दिया हुआ है, दोनों चीज़ें दी हुई हैं, तो इसका दर्पण प्रतिबिंब कैसा बनेगा। जब भी लंबवत की बात हो, जैसे ये खड़ा इस तरीके से प्रतिबिंब है, तो इसमें क्या होता है कि ये पूरा लेफ्ट टू राइट रोटेट कर जाता है। यानी कि अब ये स्टार्ट होगा जी से, जी होगा, सेवन होगा, सिक्स होगा, टू होगा, थ्री होगा, क्यू होगा, ई होगा और एफ होगा। तो क्या ऐसा आंसर हो जाएगा? नहीं। अब इसमें क्या होगा, ये तो पूरा लेफ्ट टू राइट रोटेट करेगा ही करेगा, साथ साथ ये जो आपके नंबर और अल्फ़ाबेट हैं ये भी आपस में लेफ्ट टू राइट यानी दाएं से बाएं पूरा का पूरा घूम जाएंगे। तो घूमेंगे तो जी देखिए कुछ इस टाइप का बनेगा, ठीक है, ऐसे बनेगा, और ये आपका सेवन ऐसे बन जाएगा, सिक्स आपका जो है ऐसे बन जाएगा, और सॉरी सिक्स जो है ऐसे नहीं बनेगा, ऐसे बनेगा, सिक्स आपका ऐसे बन जाएगा, और टू आपका जो है कुछ ऐसे टाइप बनेगा, और थ्री भी आपका यूं पलट जाएगा, और पी क्यू आपका भी कुछ ऐसे पलट करके ऐसे घूमेगा, तो देखिए कैसे टाइप बनेगा, इस टाइप से बनेगा, ई भी ऐसे घूम जाएगा और एफ भी ऐसे घूम जाएगा। तो पूरा लेफ्ट टू राइट तो घूमेंगे ही घूमेंगे, और साथ साथ ये अपनी पोजीशन पर भी लेफ्ट टू राइट घूम जाएंगे। तो देखिए इस टाइप का कौन सा फिगर आपका आंसर मिल रहा है। तो जी देखिए घुमा हुआ है, सेवन भी ठीक है, सिक्स भी ठीक है, टू भी ठीक है, थ्री भी ठीक है, और क्यू भी घूम चुका है तो ये भी ठीक है, ई भी घुमा हुआ, एफ मुझको तो बी लग रहा है, आपको देखिए कौन सा लग रहा है, बी के अलावा और कोई देखिए यहाँ पर थ्री टू सिक्स ये नहीं है, यानी option B is the right answer. Clear है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पर कह रहा है कि निम्न में कौन सा विषम है, कौन सा फिगर इस में भिन्न है, वही हमें चूज़ करना है। कह रहा है दिए गए समूह में भिन्न की पहचान करो। अब यहाँ पर नोट कीजिए, बहुत इजी है, इस जितने भी क्वेश्चन है सोलह क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन में सबसे इजी क्वेश्चन दोस्तों यही है, इससे इजी कोनो कोई क्वेश्चन नहीं है, कुछ करना नहीं। यहाँ पर देखिए इसके बीच में डाट है, इसके बीच में डाट है, यहाँ पर भी इसके बीच में डाट है, लेकिन इसमें नहीं है, इसमें यहाँ पर डाट बना दिया, डाट यहाँ पर होना चाहिए, यही आपका भिन्न हो गया ऑप्शन थ्री। चलिए अगला देखते हैं। अब यहाँ पर आज घड़ी से रिलेटेड क्वेश्चन है, कह रहे हैं दोपहर के तीन बज के सैंतालीस बजे घंटे की सुई और मिनट की सुई द्वारा बनाए गए दो कोणों में सबसे छोटा कोण कौन सा होगा। जैसे मान लीजिए कि तीन बजकर सैंतालीस मिनट हो रहा है, तो मान लीजिए कि यहाँ तीन है, यहाँ नौ है, तीन बजकर सैंतालीस मिनट होगा तो घंटे वाली सुई कुछ तीन से ऐसे आगे बढ़ेगी और मिनट वाली सुई ऐसे यहाँ पर ए ये आपकी इस तरीके से होगी। तो कह रहा है इसके द्वारा दो कोण बनेगा, एक तो इधर का कोण बनेगा, एक तो इधर का कोण बनेगा। तो कह रहा है कि जो छोटा कोण है, एक तो बड़ा बनेगा एक तो छोटा बनेगा, तो वही कह रहा है कि जो छोटा कोण है वो कितने का होगा। तो इसके लिए हम सबसे बेस्ट जो तरीका है, तो सूत्र होता है, जैसे थ्री सिक्सटी बनाएंगे, एच बनाएंगे, माइनस ग्यारह एम बनाएंगे, बटे में टू कर देंगे। यानी कि ये क्या है, साठ है, एच घंटा है, ग्यारह क्या है, ग्यारह ही है, और एम क्या है, मिनट है, बटे में दो। तो ये जो दिया हुआ है टाइम वहीं से हम मिनट और घंटा निकाल करके रख देंगे, यानी साठ तीन घंटे की बात कर रहा है तो गुणे तीन कर देंगे। अब माइनस बनाएंगे ग्यारह, अब मिनट की बात कर रहा है सैंतालीस है तो सैंतालीस मिनट को रखेंगे, अब बटे में दो बना देंगे। अब ये देखिए छत्तीस के अट्ठारह हो गया और इसको गुणा करेंगे तो ग्यारह सात सतहत्तर, ग्यारह चौको चौवालीस, चौवालीस और दोस्तों सात कितना हो जाएगा आपका इक्यावन, कितना हो गया इक्यावन बटे में दो। अब माइनस में आंसर नहीं आएगा तो घटा करके माइनस को ख़त्म कर देंगे, तो घटाएंगे, अब घटा लीजिए तो ये सात हो जाएगा और ये आपका ग्यारह तीन हो जाएगा और ये चार बचेगा तीन हो जाएगा। माइनस में आएगा लेकिन हम माइनस में नहीं लिखेंगे, बटे में दो, क्योंकि आंसर माइनस में दिया नहीं है और समय माइनस में लिखा भी नहीं जाता है। तो अब इसको देखिए डिग्री, सॉरी डिग्री माइनस में लिखा भी नहीं जाता है। देखिए कोण वोड़ डिग्री कहाँ माइनस में रहता है, कहीं देखें आप माइनस में नहीं देखें, बस वही समझ लीजिए। तो इसको काट लीजिए, देखिए कट रहा है, दो करने दो, दो छः का बारह, दो आठ सोलह, दो यानी कि एक सौ अड़सठ दशमलव पाँच डिग्री। ऑप्शन देखिए three is the right answer. Clear दोस्तों, हर क्वेश्चन का आंसर मैं ऐसी ट्रिक बताऊंगा कि आप सेकेंडों में सॉल्व कर लेंगे, कोई समय नहीं लगेगा और एग्जाम में बैठेंगे तो धुआं धुआं कर देंगे। यहाँ पर टाइम दीजिए और एग्जाम में जाके धुआं धुआं कीजिए। यहाँ क्या कह रहा है, ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन है। श्रीमती एक्स के पति श्रीमती वाई के माँ के इकलौते बेटे हैं। कह रहा है कि श्रीमती एक्स के जो पति हैं, क्या है पति, वो क्या है श्रीमती वाई के, यानी कि दोनों लेडीज़ हैं, ये भी लेडीज़ ये भी लेडीज़, श्रीमती वाई के माँ के क्या हैं ये इकलौते पुत्र हैं। चलिए ठीक है, अब बताइए वाई की माँ के पुत्र हैं तो ये वाई और इस पति का क्या संबंध हो गया, भाई लगेगा, इसका भाई लगेगा, वाई का ये भाई हो गया। क्लियर है, यहाँ से कोई डाउट नहीं होना चाहिए। देखिए वाई की माँ के पुत्र हैं ये पति, एक्स के जो पति हैं वाई की माँ के पुत्र हैं, तो ये जो पति हैं कुछ भी नाम है वो नाम नहीं दिया है, वो वाई के क्या लगेंगे, भाई लगेंगे कि नहीं लगेंगे, या पति इस वाई बहन लगेंगी, यानी ये दोनों भाई बहन है, ऐसे समझिए। आगे कह रहा है यदि श्रीमती एक्स के भाई और श्रीमती वाई के पति, कह रहा कि यदि श्रीमती एक्स का कोई भाई है, ठीक, और इस श्रीमती वाई के जो पति हैं, क्या कह रहा है कि ये दोनों आपस में क्या हैं, चचेरे भाई हैं। क्या हैं, चचेरे भाई हैं। तो बताइए कि श्रीमती एक्स का श्रीमती वाई से क्या संबंध है। ये जो नेक्स्ट स्टेप दिया हुआ है, नेक्स्ट आपका सेंटेंस दिया हुआ कि वाई के पति और एक्स के भाई वो आपस में चचेरे भाई, इसका कोई मतलब नहीं। एग्जामिनर सिर्फ आपको के दिमाग को घुमाने की कोशिश किया, क्योंकि हम सिर्फ यहीं से निकाल सकते कि थे कि एक्स और वाई में क्या संबंध है। वही पूछ रहा है कि एक्स और एक्स का श्रीमती वाई से क्या संबंध है। क्यों? क्योंकि हमें पता चल चुका है कि ये जो पति है इस वाई का भाई है, तो इसका जब पति भाई है तो एक्स इसकी क्या लगेगी, वाई की भाभी लगेगी, और एक्स की वाई क्या लगेगी, ननद लगेगी, यानी ननद भौजाई है ये दोनों। तो उस टाइप का देखिए ऑप्शन में ननद भाभी वाला कौन सा option, option four is the right answer. Clear. Next गणितीय संक्रिया क्वेश्चन कह रहा है कि यदि ए का अर्थ भाग, बी का अर्थ गुणा, सी का अर्थ प्लस और डी का अर्थ माइनस है तो निम्नलिखित समीकरण में प्रश्नवाचक के चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा। तो जो संख्या दी उसको लिखिए, ग्यारह है ग्यारह लिखिए। बी का अर्थ कह रहा है गुणा, तो बी की जगह गुणा बना दीजिए।
बयालीस पहले लिख लीजिए संख्या, ए का अर्थ भाग कह रहा है तो भाग बना दीजिए, और उसके बाद क्या कीजिए, थ्री लिख लीजिए। सी का अर्थ कह रहा है दोस्तों क्या, प्लस तो प्लस बनाइए, इकतालीस लिखिए, और डी का अर्थ क्या कह रहा है, माइनस माइनस बनाइए, सत्ताईस लिखिए। अब बोर्ड मास रूल लगा दीजिए, बोर्ड मास ब्रैकेट तो है नहीं, तो चिन्हों में सबसे पहले कहता है बोर्ड मास की भाग को निपटाइए, तो भाग दीजिए, तीन एक तीन, और ये आपका हो जाएगा दोस्तों एक, तीन चौको बारह, और ये आपका ग्यारह गुणे है, और ये प्लस इकतालीस माइनस सत्ताईस है। क्लियर। अब उसके बाद क्या कहता है, गुणा कीजिए, तो गुणा कर लीजिए, ग्यारह चौको चौवालीस, ग्यारह करने ग्यारह चार पंद्रह, अब प्लस इकतालीस माइनस सत्ताईस। उसके बाद कहता है जोड़िए, तो इन दोनों को जोड़ लेते हैं, तो हो जाएगा आपका चार एक पाँच, और ये पाँच चार नौ, और ये आपका एक, एक सौ पंचानवे। अब उसके बाद सत्ताईस इसमें से घटा दीजिए, हो जाएगा आपका आंसर। तो ये आपका पंद्रह आठ हो गया, ये आठ आपका छः हो गया, एक सौ अड़सठ, option D is the right answer. चलिए अगला देखते हैं, ये भी ब्लड रिलेशन का है। कह रहा है कि ए प्लस बी का अर्थ है ए बी का पिता है। क्या है, ए प्लस बी, यानी जहाँ प्लस चिन्ह है उसका मतलब कह रहा है कि ए बी का पिता है। आगे कह रहा है ए माइनस बी का अर्थ है ए बी का भाई है, और ए गुणे बी का अर्थ है ए बी की पत्नी है, और ए भागे बी का अर्थ है ए बी की बहन है। तो कह रहा है कि ये जो आपका पूरा दिया हुआ गणितीय संक्रिया टाइप बना करके वो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन बनाया है। तो कह रहा है पी का टी से क्या संबंध है, देखिए आप कैसे करेंगे। जैसे पी प्लस क्यू कह रहा है, तो यहाँ पर प्लस का अर्थ पहले ही दे दिया, ए प्लस बी का अर्थ कह रहा है कि ए बी का पिता है, तो हम यहाँ पर कहेंगे A plus P plus Q का मतलब, पी प्लस क्यू का मतलब पी क्यू का पिता है। क्लियर हो गया। अब क्यू गुणे आर, तो गुणा वाला देखिए ए गुणे बी का कह रहा है कि ए बी की पत्नी है, तो यहाँ पर हम कहेंगे क्यू आर की पत्नी है, जहाँ गुणा दिया हुआ वहाँ पे पत्नी बना देंगे। क्या कहेंगे, गुणे की जगह पत्नी बनाएंगे, यानी क्यू आर की पत्नी है। फिर नेक्स्ट स्टेप प्लस वाला आ गया, यानी कि आर एस का क्या है, जब प्लस वाला है तो पिता हो जाएगा, यानी कि प्लस की जगह पिता बना देंगे, आर एस का पिता है। फिर आगे भाग आ गया, तो भाग वाला क्या कह रहा है, ए बी की बहन है, यानी एस क्या है, टी की बहन है। इतना हो गया क्लियर। तो कह रहा है पी और टी का क्या संबंध है, यानी पी और टी यहाँ से संबंध पूछ रहा है कि क्या होगा। चलिए अब देखते हैं, कड़ियाँ जोड़ दी गई हैं, ऑटोमेटिक अभी निकल जाएगा। कह रहा है पी जो है क्यू का पिता है और क्यू आर की पत्नी है, इससे पता चल गया कि ये स्त्री है, क्यू क्या है, स्त्री है और आर पुरुष है, तो पुरुष वाले पर प्लस बना देता हूँ और स्त्री वाले पर माइनस। पी क्यू की क्या है कि पी जो है क्यू का पिता है, तो आर जो है, क्यू जो है आर की पत्नी है, तो आर जो है यहाँ से देखिए पी का क्या लगेगा, दामाद लगेगा, या कह सकते हैं आ पी जो है आर का ससुर लगेगा। चलिए आगे कह रहा है कि आर एस का पिता है और एस टी की बहन है। एस मालूम हो गया क्या है, ये भी निगेटिव है, यानी कि लड़की है, क्योंकि एस क्या टी की बहन है। अब ये निगेटिव है पॉजिटिव है ये नहीं क्लियर है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उस टाइप का क्वेश्चन ही नहीं किया है। अब ये पता चल गया कि टी और एस दोनों क्या हैं, इस आर के बच्चे हैं, और क्यू जो है जब आर की पत्नी है तो इसके भी, यानी ये दोनों पति पत्नी है, क्यू और आर पति पत्नी है, और एस और टी इन दोनों दोनों क्या हैं, इनके बच्चे हैं। इतना क्लियर हो गया। जब एस और टी इनके बच्चे हैं तो टी पी की क्या लगेगी, क्योंकि पी जो है इस औरत का पिता है, इस औरत का पिता है। तो अब ऐसे सोचिए अपने दिमाग से, जैसे फिजिकली आप सोचते हैं उस हिसाब से सोचिए कि अगर आपकी माँ है, आपकी माँ है, उसके पिता आपके क्या लगते हैं, बस यही है आंसर इसका। आपकी माँ के पिता आपके क्या लगते हैं, नाना लगते हैं, और क्या लगेंगे, ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट, यहाँ पर दोस्तों देखिए कह रहा है मिसिंग नंबर निकालना, ये मिसिंग नंबर निकालना। जब भी ऐसा क्वेश्चन रहता है मैं बताता हूँ जो बाहर बाहर के नंबर हैं, जैसे बारह आठ चौदह ग्यारह, उन्हीं की हेल्प से अंदर का एक सौ पचपन बनेगा। क्लियर है? तो चलिए बनाते हैं, पहले एक ठो साल कर लेते हैं, अभी सारे की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कैसे एक सौ पचपन आएगा। अगर हम इन सबको जोड़ें तो बारह आठ बीस, बीस दस तीस चार चौंतीस, एक पैंतीस दस पैंतालीस आता है, और पैंतालीस का क्या गुना करेंगे तो एक सौ पचपन आएगा? नहीं, नहीं हो सकता ऐसे। तो चलिए कुछ अलग ट्रिक अपनाते हैं। मैं कह रहा हूँ ये बारह है और ये चौदह, इन दोनों का स्क्वायर कर देते हैं। तो बारह का स्क्वायर कर लीजिए और प्लस चौदह का स्क्वायर कर लीजिए, और उसके बाद माइनस आठ का स्क्वायर कर लेते हैं और प्लस ग्यारह का स्क्वायर कर लेते हैं, यानी आमने सामने का घटा लेते हैं, स्क्वायर करके जोड़ के घटा लेते हैं। जैसे बारह और उसके सामने चौदह था, इन दोनों का स्क्वायर करके जोड़ा, उसके बाद माइनस किया और आठ और उसके सामने ग्यारह वाले का स्क्वायर कर दिया। अब चलिए देखते हैं, बारह बारह एम एक सौ चौवालीस प्लस चौदह चौदह एम एक सौ छियानवे हो जाएगा और माइनस ये आपका क्या हो जाएगा अट्ठाईस चौंसठ प्लस ग्यारह ग्यारह एम एक सौ इक्कीस। क्लियर? यहाँ पर जोड़ेंगे छः चार दस नौ, नौ चार तेरह चौदह, और ये आपका एक एक दो एक तीन सौ चालीस हो जाएगा माइनस यहाँ पर चार एक पाँच छः दो आठ और ये आपका एक सौ पचासी। घटाइए तो देखिए तो पाँच और ये हो गया आपका तेरह आठ पाँच तेरह एक सौ पचपन, बिल्कुल सही आ गया। अब इसको चेक कर लेते हैं क्या ये लॉजिक सही है कि नहीं, इसमें चेक कर लेते हैं। तो ये आपका तेरह है, ठीक है, उसके सामने सत्रह है, इन दोनों का स्क्वायर कर देते हैं और माइनस करके नौ का स्क्वायर प्लस बारह का स्क्वायर कर देते हैं, तो तेरह तेरह में एक सौ उनहत्तर हो जाएगा और सत्रह सत्रह में दो सौ नवासी हो जाएगा। अब माइनस करेंगे नौ नौ इक्यासी हो जाएगा और बारह बारह में एक सौ चौवालीस हो जाएगा। अब देखिए जोड़ लीजिए तो नौ नौ अट्ठारह हो जाएगा और आठ छः चौदह, चौदह एक पंद्रह हो जाएगा और दो दो चार, चार सौ अंठावन में कितना घटाना है, चार एक पाँच, आठ चार बारह, दो सौ पच्चीस घटा लीजिए। देखिए एक दो सौ तैंतीस आ रहा है कि नहीं, आठ में से पाँच गया तीन और पाँच में से दो गया तीन, दो सौ तैंतीस बिल्कुल सही है। इसी लॉजिक से दोस्तों इसका आंसर आपको कमेंट कर देना है, जो मैंने ट्रिक बताई है। तो यहाँ पे इसका आंसर आप लोगों के लिए। नेक्स्ट, यहाँ पर भी घड़ी वाला ही क्वेश्चन है, लेकिन ये दिशा और दूरी के टाइप में इस क्वेश्चन को कवर किया है। क्या कह रहा है, एक घड़ी में शाम के छः बजे घंटे की सुई पूर्व दिशा की ओर संकेत करती है, तो रात के सवा नौ बजे मिनट की सुई किस दिशा में होगी। जैसे मान लीजिए दिशा दूरी आप जानते हैं कि आपके राइट साइड में पूरब, लेफ्ट में पश्चिम, नीचे आपका नीचे आपका दक्षिण, ऊपर उत्तर होता है। तो घड़ी की जो ये होती है, ऊपर आप जानते हैं बारह होता है, इधर तीन होता है और नीचे छः होता है और ये आपका नौ होता है, इस तरीके से इंडिकेट होती है। लेकिन ये कह रहा है कि एक घड़ी शाम के छः बजे घंटे की सुई पूर्व दिशा की ओर है, यानी कि छः जो है इधर है, छः घड़ी इस तरीके से घूम गई है, छः यहाँ पे आ गया है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि घड़ी जो है एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री घूम गई है। कितनी? 90 डिग्री। तो छः यहाँ पे आएगा तो तीन भी यहाँ पे चला जाएगा और बारह भी नौ के पास आ जाएगा और नौ जो है दोस्तों छः के पास आ जाएगा। इस तरीके से पूरा रोटेट कर जाएगा 90 डिग्री पूरी घड़ी एंटी क्लॉकवाइज। चलिए आगे कह रहा है तो रात के सवा नौ बजे मिनट की सुई किस दिशा में होगी? कह रहा है कि छः बजे तो ये पूरब दिशा में है घंटे वाली सुई, लेकिन सवा नौ बजे जब रात का बजेगा तो घंटे वाली सुई तो सवा नौ बजे नौ के पास होगी और मिनट वाली सुई तीन पे होगी। क्लियर है? तो ये मिनट वाली सुई की दिशा पूछ रहा है, घंटे वाली सुई, सुई की दिशा बता रहा है लेकिन पूछ रहा है मिनट वाली सुई की। तो तीन पर यहाँ पर होगी मिनट वाली सुई, सवा नौ बजे कहाँ पर होगी? तीन पर होगी। तो तीन की दिशा किधर है? उत्तर है, ऊपर क्या उत्तर है। Option four is the right answer. चलिए अगला देखते हैं। यहाँ पर कागज़ फोल्डिंग एंड कटिंग वाला है, जैसे मान लीजिए स्क्वायर के रूप में कागज़ दिया हुआ है, जहाँ डाटेड दिया हुआ है वहीं से कागज़ को फोल्ड किया गया है नीचे की साइड में। पहले क्या किया गया, ऐसे फोल्ड कर दिया गया, ठीक है। उसके बाद जब ऐसे फोल्ड हो गया तो ऐसा बन गया कुछ, तो यहाँ से बीच में से फिर ऐसे फोल्ड किया गया, यानी कि ऐसे फोल्ड किया गया। फोल्ड करने के बाद देखिए अंदर कटिंग की गई है, एक आपका जो है पैराबोला टाइप, यहाँ पर देखिए सर्किल टाइप है, यहाँ पर पंचभुज टाइप, इसी टाइप से है। तो उसके बाद मेन काम है इसको जब ओपन करेंगे तो कैसा फिगर बनेगा। इस तरीके से कटिंग करने के बाद जब ओपन करेंगे तो कैसा फिगर, ओपन करने का प्रोसेस सेम इसके उल्टा होगा। जैसे अब ओपन करेंगे तो पहले ऐसे ओपन करेंगे, जब ऐसे ओपन करेंगे तो ये वाला फिगर तो सेम टू सेम ये वाला, ये वाला सेम टू सेम यहीं पे बन जाएगा, लेकिन ये वाला पंचभुज जो है यहाँ पे बन जाएगा। कहाँ पे? यहाँ पे बनेगा, इस पोजीशन पे पंचभुज बनेगा और सर्किल वाला यहाँ पे आ जाएगा। क्लियर है? सेम यही फिगर रहेगा, लेकिन ऐसे जब देखिए दिमाग से घुमाएंगे तो क्या होगा, ये पंचभुज तो यहाँ पे चिपक जाएगा और सर्किल छोटा वाला यहाँ पे बनेगा। तो ऐसा देखिए फिगर दिख रहा है आपको, तो ऐसा फिगर तो कई ठो दिख रहा है, यहाँ पर भी दिख रहा होगा, नहीं यहाँ पर देखिए पंचभुज इधर है और सर्किल दोस्तों कहाँ है, इधर है, ये तो बन ही नहीं सकता। चलिए दूसरे को देखते हैं तो बिल्कुल सही है, तीसरे को देखेंगे तो ये भी नहीं बनेगा, और चौथा देखेंगे तो ये भी सही लग रहा है, और बी और डी दोनों सही लग रहा है। तो अब आगे का प्रोसेस कैसे चेक करेंगे, देखिए अब इसके बाद ओपन करेंगे तो ऐसे ओपन करेंगे, जब ऐसे ओपन करेंगे तो ये तो सर्किल आपका बड़ा वाला सेम टू सेम है, यही पॉइंट पे आकर के फिट हो जाएगा ओपन करेंगे तो, और ये जो पंचभुज है पंचभुज उल्टा हो जाएगा, यहाँ पे उल्टा बन जाएगा, ठीक है। ये आपका छोटा वाला सर्किल यहाँ पे होगा और यहाँ पर भी छोटा वाला सर्किल यहाँ होगा और पंचभुज यहाँ पे उल्टा बन जाएगा। क्लियर है? तो इस टाइप का देखिए फिगर कहीं दिख रहा है, पंचभुज उल्टा यहाँ पर देखिए ये ये फिगर देखिए बिल्कुल सेम टू सेम बन रहा है, ये नहीं बन रहा है क्योंकि इसमें पंचभुज नीचे आ गया है, सर्किल, ये सारी चीज़ें गलत है। Option B is the right answer. Clear? इसी तरीके से ही चेक करना है, अपनी आंखों को फोकस करके, दिमाग को फोकस करके। सीरीज का क्वेश्चन है, यहाँ पे कह रहा है कि मिसिंग नंबर क्या होगा।
अब यहाँ पे सीरीज़ में देखिए, जब मैंने क्या किया, सिर्फ बढ़ेगी सिर्फ घटेगी तो एक सीरीज़ बनाएंगे, घटेगी बढ़ेगी घटेगी बढ़ेगी तो दो सीरीज़ बनाएंगे, और तीन भी बना सकते हैं। उस टाइप का भी क्वेश्चन मैं पिछली वीडियो में करा चुका हूँ। यहाँ देखिए पचास से साठ हुआ, साठ से इक्यावन हो गया। देखिए पहले बढ़ी फिर घटी, फिर बढ़ी फिर घटी, फिर बढ़ी फिर घटी, तो क्या करेंगे, दो सीरीज़ बनाएंगे। कैसे, वो देखिए, एक छोड़ एक, यानी पचास से इक्यावन लेंगे, इक्यावन से चौवन लेंगे, चौवन से उनसठ लेंगे और मिसिंग नंबर पर आ जाएंगे। साठ से बासठ, बासठ से छाछठ, छाछठ से बहत्तर, और ये तो पार चला जाएगा, इसमें हमें लॉजिक ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है। तो सेकेंड सीरीज़ की हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी सीरीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो पचास से इक्यावन हुआ, प्लस वन हुआ, इक्यावन से चौवन हुआ, प्लस तीन हुआ, चौवन से उनसठ हुआ, प्लस फाइव हुआ, यानी कि क्या हो रहा है, विषम संख्याएं जोड़ रहे हैं, एक तीन पाँच, नेक्स्ट क्या होगा, सात जोड़ेंगे, यानी उनसठ में सात जोड़ेंगे तो यहाँ पे छाछठ आ जाएगा। हमें इस सीरीज़ की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, इसी सीरीज़ में ही हमारा आंसर आ गया। Option C is the right answer. Exam में हमें टाइम बचाना है दोस्तों, जैसे बचे वैसे बचाइए। नेक्स्ट, अब यहाँ पे इस तरीके का समूह कह रहा है कि कौन सा इस ऑप्शन में होगा। इस समूह की खासियत क्या है, पहले इसकी लॉजिक ढूंढते हैं। जैसे बाईस से अट्ठाईस बना, अट्ठाईस से चौंतीस, प्लस छः हुआ, अब प्लस छः हुआ, यानी ऐसा समूह ढूंढना है जिनमें क्या हो छः के रूप में आगे बढ़े। जैसे पहला ढूंढिए, बत्तीस से अड़तीस हुआ, प्लस छः हुआ, अड़तीस से चौवालीस प्लस छः, ये तो पहला ही मिल गया, हमें नेक्स्ट चेक करने की जरूरत ही नहीं। चेक कर लेते हैं क्या करना है। पच्चीस से पाँच तीस हुआ, तीस से चार चौवा, ये तो गलत हो गया, पहले पाँच फिर चार हो रहा है, हमें छः छः वाला जो ढूंढना है, तो option A is the right answer. चलिए अगला देखते हैं। अब ये तर्क और पूर्ण धारा वाला क्वेश्चन है, इसमें अपने माइंड का यूज़ करना है, कोई बहुत इसमें लॉजिक या ट्रिक नहीं होती है, तर्कों को पढ़ना है, उस हिसाब से पूर्ण धाराएं देना है। क्या कह रहा है कि सरकार ने विज्ञापन दिए हैं और जनता को सलाह दी है कि वे सड़कों पर मिलने वाला भोजन न करें क्योंकि वो अस्वास्थ्यकर होता है, यानी कि हानिकारक होता है, वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। सरकार ने ऐसा विज्ञापन दिया है जनता को, जैसे जागो ग्राहक जागो टाइप सीरीज वो आता है विज्ञापन, उस टाइप से ही इस टाइप का विज्ञापन सरकार ने दिया है कि सड़कों के किनारे वाला भोजन न करें क्योंकि वो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। अब पूर्ण धाराएं पढ़ते हैं कि क्या इस हिसाब से कौन सी सही लग रही है। आगे कह रहा है कि सर, सरकार पूर्ण धारा में पहला कह रहा है सरकार सड़क के किनारों के दुकानदारों का व्यापार बंद करना चाहती है। ये तो सरासर गलत बात है, सरकार क्यों ऐसा चाहेगी? वो तो बस कह रही है, जैसे प्लास्टिक बंद करने के लिए कह रही है कि प्लास्टिक का उपयोग ना करें, तो ऐसा तो है नहीं कि बड़ी बड़ी कंपनियां जो प्लास्टिक बनाती है उनको बंद करें, भले ठेला वालों को परेशान कर रहे हों पुलिस वाले, लेकिन बड़ी कंपनियों को बंद कर दें तो ये सारे काम बंद हो जाएंगे। तो ये जो चीज़ है सरकार इनको बंद नहीं कराना चाहती, बस आ, जो आपके यहाँ पर हम लोगों को ये सलाह दे रही जनता को कि उससे परहेज़ करें, यानी घर का खाना खाएं, स्वस्थ रहेंगे, तो बंद नहीं कराना चाहती, तो ये गलत हो गया। आगे कह रहा है सरकार होटल मालिकों को लाभ बढ़ाना चाहती है, वो क्यों बढ़ाना चाहेगी? सरकार से उससे क्या मतलब है, उनका होटल चले चाहे ना चले, जो बड़े मालिक हैं। तो ये दोनों का दोनों गलत है। तो देखिए न तो एक और न ही दो अंतर्निहित है, option four is the right answer. अगला देखते हैं, चलिए ये आपका क्या है, तर्क कथन और पूर्वधाराएं वाला ये भी है। चलिए इसमें क्या है, शीर्ष के एक टेलीविज़न कंपनी ने अपनी नई एलईडी की टीवी उत्पाद पर 50% की छूट देने का ऐलान किया है। यानी कि कोई कंपनी है जो एलईडी टीवी बनाती है उस पर 50% की छूट दे रही है, यानी 10,000 का था तो डायरेक्ट उस पर 5,000 रुपया दे रही है छूट। तो कोई भी ग्राहक रहेगा जिसको खरीदना रहेगा तो वो जाएगा उसी कंपनी का ही सामान खरीदेगा, दूसरे कंपनी का सामान वो खरीद ही नहीं सकता क्योंकि उसको पचास परसेंट प्रतिशत की छूट मिल रही है। तो आगे पूर्वधारा कह रहा है कि एलईडी टीवी की बिक्री बढ़ सकती है, बिल्कुल बढ़ जाएगी, हंड्रेड परसेंट मैं श्योर हूँ कि बढ़ जाएगी। आप भी यही सोचेंगे कि बढ़ जाएगी, तो पहला तो सही है। कंपनी एलईडी टीवी की शीर्ष विक्रेता बन जाएगी, शीर्ष विक्रेता भी बन सकती है क्योंकि जब ऐसा छूट देगी तो हर कोई उसी कंपनी का सामान ही खरीदेगा, दूसरी कंपनी के एलईडी टीवी कोई लेना ही नहीं चाहेगा, तो ये शीर्ष कंपनी भी बन सकती है। यानी दोनों सही हो सकता है, सिर्फ पूर्वधारा दोनों पूर्वधारा सिर्फ एक, न तो एक कौन है, सिर्फ अनु पूर्वधारा एक अंतर्निहित है, दोनों पूर्वधाराएं अंतर्निहित है। Option two is the right answer. तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो पसंद आएगी, मिलेंगे शानदार धमाकेदार के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।